मेरा अलका जी से connection. So hey guys, welcome back to my another video. मैं पल्लवी, पल्लवी के साथ रिएक्शन स्टार्ट है। तो बहुत लोग बोलते हैं मुंह काहे बना के बोलती हूँ, क्या करें, मुंह है भगवान दिए ऐसा हमको। तो मैं सच बोलूँ, पहली बार मैं सुमित का इतना हंसता हुआ फेस देखी और इतना एंजॉय करते हुए ब्लॉग उनका देखी, बहुत अच्छा लगा। मैं तो बोलूँगी आप ऐसा ही ब्लॉग बनाया करो, काफ़ी पब्लिक पता है कुछ दिनों निक्की को छोड़ के आपको ही पसंद करेंगे, हाँ सुमित भैया रहना चाहिए। तो मैं उनको भैया इसलिए भाई बोल रही हूँ कि देखो मतलब रिस्पेक्ट देना चाहिए। मैं उनकी बुराई भी करूँगी तो रिस्पेक्ट के साथ ही बुराई करने वाली हूँ और अच्छाई भी करूँगी तब। मेरा तो यही है रूल भैया, इज्जत देना चाहिए, क्योंकि थोड़ा कास्ट भी एक ही आ जा रहा है ना। तो चलिए मैं बताती हूँ क्या है कि सुमित का देखो सही कहना था कि निक्की ने लहंगा क्यों पहना, साड़ी क्यों पहना, गाउन क्यों पहना, ये क्यों पहना। ये तो भाई पब्लिक है, उंगली तो उठाएगी भाई, सबकी मानसिकता रहती है, सबकी सोच, सबकी जलन, दोनों चीज़ बोल सकते हैं। अब जी मुझे भी बोलते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। तो चलिए आज का रिएक्शन स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे एक सवाल उठा था, पब्लिक क्या मैं भी बोली थी उस पर, मैं तो बोलती भाई मैं भी जो बोली थी सब बोले, मुझे लगा खबर पक्की है, खबर पक्की है तभी सब इतना धड़ल्ले से बोल रहे हैं। वैसे मैं जल्दी किसी का सुना हुआ बात पे यकीन नहीं कर सकती, जब तक मैं ब्लॉग ढूंढ ढूंढ के भी देखी थी मुझे मगर कहीं नहीं दिखा था कि शायद सुमित ऐसा कुछ बोले हैं। तो सुमित ने क्या बोला है चलिए बताते। तो सुमित के ऊपर एक इल्ज़ामात लगा था, इल्ज़ामात क्या था, इल्ज़ामात बोल रही हूँ, ये था कि सुमित लेने वाले हैं हम लोग जैसे रिएक्शन चैनल वालों पे एक्शन, एक्शन मतलब केस करेंगे, लीगल एक्शन लेंगे। तो ऐसा क-, तो सुमित उस पे आके अपना बात रखे, अपना पॉइंट रखे कि देखो भाई ऐसा कुछ नहीं है, कहाँ से अफवाह उड़ के आया, मुझे तो यही समझ में नहीं आ रहा है। अगर मैं कुछ लेने वाला भी रहता तो पहले इन्फॉर्म तो करता ना कि हाँ मैं कुछ ऐसा करने वाला हूँ। और सुमित एक बात एकदम सही बोले, वही तो मैं भी सोच रही थी यार ऐसा मगर वो क्यों करेंगे। सच में ना जब वो दो घंटे का उनका video आया था, बेचारे इतना सच भी बोले थे। मैं कामनी को बोल रही थी, कामनी जी भी सच बोली थी उसमें, उनका भी video में इतना सुमित सच बोले थे, फिर भी उसमें सब ढूंढ ढूंढ के बुराई निकाल निकाल के उनको इतना ट्रोल किए थे, इतना ट्रोल किए थे, मतलब कोई रिएक्शन चैनल वाले उनको नहीं छोड़े थे। तो उस टाइम तो लिए नहीं, जब उनको लेना, अगर लेना रहता तो उस टाइम ही लेते ना, सिंपल सी बात है। तो वही उनका कहना था कि उस टाइम मेरे खिलाफ पूरी रिएक्शन चैनल थी, 99% बोल रहे थे, लगभग मेरे खिलाफ ही थी, मैं मेरी बात सही भी थी तब भी सब उसमें ढूंढ के अपना अपना पॉइंट रख रहे थे। उनका मुझे आज का बताऊँ नेचर बहुत अच्छा लगा कि मतलब एक मतलब तसल्ली से एक इज्जत के साथ बोले कि भाई उनका रहता है रिएक्शन चैनल है, उनका वो काम है, अपना पॉइंट रखते हैं। एक कैमरे के सामने आके इंसान अपनी बात रख रहा है, कैमरा फेस कर रहा है, जानता है कि पब्लिक देखेगी और मुझे उसके बदले रिएक्शन मिलेगा। सही बात है यार, हम लोग कुछ बोलते हैं उसके बदले हम लोग को भी तो रिएक्शन मिलता है, आप गलत बोल रही सही बोल रही, सबका एक पॉइंट रहता है। तो ये तो बहुत अच्छा लगा। उनका ये भी कहना था कि अगर मुझे करना रहता तो मैं बहुत पहले करता, और वो करेंगे भी तो किस पे करेंगे वो साफ बता दिए और बहुत सही बोले। एक तो मैं हेटर की बात करूंगी कि वो निक्की को और विकास को लेके इतना गंदा बोला था ना, सच में करना चाहिए सुमित को तो उसके ऊपर पक्का करना चाहिए। मेरे पास तो स्क्रीनशॉट है, अगर सुमित आपको कभी चाहिए तो बताइएगा, मैं आपको दे दूंगी। तो सुमित का कहना था अगर मुझे कभी करना भी रहेगा तो मैं सबसे पहले हेटर के ऊपर कर, करूँगा, क्योंकि सुमित को क्या क्या नहीं बोला गया था, कितना गंदा गंदा नामर्द बोला गया था, उनके माँ बाप को गाली दिया गया था, जो कि कम से कम जो गलत बोलते हैं वो लोग समझते नहीं है कि हम किसको सामने वाले को क्या बोल रहे हैं, उसका मतलब क्या रहता है, मीनिंग क्या रहता है। बस लिए लिख के भेज दिए मैसेज सेंड। उनको लगता है कि अगर हम वो बोल चीज़ बोल रहे हैं तो उसको लगेगा नहीं, हम अगर हम किसी को गाली दे रहे हैं, कुछ ऐसा अपशब्द बोल रहे हैं, वो उसको नहीं लगता, वो हमको दिखाता है कि हम किस लेवल के हैं और क्या किसको बोल सकते हैं। मैं बोलती हूँ रिएक्शन चैनल वालों को कि कोई भी रिएक्शन चैनल हो, तसल्ली से दो, प्यार से दो, मतलब अपने अंदर का हेट उनके लिए कि मत निकालो। उनका जो video है, video के आधार पे वो पॉइंट पॉइंट अपना दो ना उनको उनको तो देखो बुरा लगेगा, क्योंकि अगर मेरी बुराई कोई करेगा तो भाई बुराई तो लगेगा ही ना। तो उनका यही कहना था, मेरे लिए इतने गंदे शब्द बोला गया, मेरे माँ उनकी माँ के लिए इतना गंदा गंदा बोला गया था, तो बोले तब तो मैं कुछ लिया ही नहीं, तो अब मैं क्यों लेने जाऊँगा जबकि मेरे सपोर्ट में सारे रिएक्शन चैनल वाले हैं, तो अब तो कोई सवाल ही नहीं बनता लेने के लिए। और बोल रहे मैं ऐसा कभी कर ऐसा कभी करने वाला नहीं हूँ, क्योंकि यूट्यूब ने ही उनको एक दिया है अधिकार कि आप रिएक्शन दे सकते हो। तो चलिए इतनी अच्छी बात है कि कम से कम वो समझ रहे हैं कि हम लोग का ये काम है, हम लोग अपना काम कर रहे हैं। लेकिन मैं बस ये बोलूँगी किसी का भी कोई भी काम रहे उसको दिल से करो, मतलब ये नहीं कि ये मेरा पार्टी है मैं इसकी तारीफ़ करूँगी वो मेरा दुश्मन है, ऐसा कभी नहीं सोचना चाहिए। कोई हमारा सगा नहीं है, हमारे घर का नहीं है, हमें होता है ना काम को अपनी पूजा समझ के काम करना चाहिए कि हमारा एक काम है, हम अपना काम करेंगे, अपना उसके video के आधार पर रिएक्शन देंगे। तो सुमित को यही बोलना था कि हम ऐसा कुछ कभी नहीं करेंगे, करेंगे तो जो गाली वाली दे के जाते हैं उनके ऊपर करेंगे, तो बहुत अच्छी बात है। और सुमित सुमित का भी अभी ये भी कहना है उनकी माँ बहुत ज़्यादा बोल रही परेशान है, शायद चीज़ों को लेके नहीं भूल पाई हैं। यार कैसे कोई भूलेगा, मतलब अभी वो थोड़ा बिजी है तो शायद उनको कम वो सब चीज़ें समझ में आ रही होगी। बोल रही मेरी मम्मी रुक रह रह के रो देती है सोच सोच के, उनको बहुत टेंशन है। देखो कितना है, शादी में गई ना, कितना वो खुश दिखती होंगी। और मैं उनका एक video देखी तो उसमें उनको आंसू निकल रहा था। देखो उनकी माँ भी चली गई और इतना यूट्यूब पे जो भी हुआ था वो सब चीज़ें भूलने में मुझे नहीं लगता वो शायद से कभी भूल पाएंगी। एक औरत हो कि मैं बता रही हूँ कि अगर हमारी ज़िंदगी में कोई ऐसी चीज़ें घट जाती है ना तो उसको भूलना बहुत बड़ी बात हो जाती है, हम जल्दी भूल नहीं पाते। तो उनका सुमित का एक कहना है कि भाई मम्मी अभी कुछ नहीं भूल पाई, मम्मी बहुत टेंशन रहता है कि कहीं ना कहीं जो चीज़ें हम लोग के साथ हुआ। और सुमित का ये भी कहना है कि मुझे इतना लॉ के बारे में पता नहीं है, क्या होता है क्या नहीं होता, तो मैं कुछ इस बारे में बता भी नहीं सकता कि कितने धाराएँ होते हैं ये केस करने में, क्या करने में। तो बहुत अच्छा लगा आज का। मैं सच बताऊँ सुमित का मुझे ये फ़नी वाला video बहुत अच्छा लगा। पहली बार मैं इनका फ़नी वाला रूप देखी कि हंसी मजाक ना, मैं बोलती हूँ ज़िंदगी में ऐसे ही रहना चाहिए किसी को भी, पता नहीं ज़िंदगी कितने दिन की है, कब तक है, जब तक रहो इंजॉय करो। और मैं इसके बाद कामिनी जी का भी अभी ब्लॉग देखी, उनके ऊपर भी रिएक्शन एक लेके आने वाली हूँ। तो अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो फटाफट मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेगा, लाइक करेगा, शेयर करिएगा। मैं देखो दूंगी सब पे रिएक्शन, मगर प्यार से, बिना किसी को हर्ट किए। तो चलिए, जो था कि सुमित केस करने वाले, सुमित कुछ ऐसा करने वाले नहीं है। और निक्की के लेके तो भाई निक्की ने ऐसे क्यों डांस किया, निक्की ने सर पे पल्लू नहीं लिया। हाँ एक video और एक बात बोल रही, एक कमेंट मैंने पढ़ा कि निक्की ने सर पे पल्लू नहीं रखा था, nikku ने मेकअप ढंग से नहीं किया था, nikku वहाँ जाके रील बना रही, इतना दुख के घड़ी में रील बना रही, nikku नाच क्यों नहीं। अभी बताओ किसी की कोई शादी में गया है यार तो हाँ एंजॉय अगर नहीं करेगा तो सब बोलेंगे फिर आई क्यों, अगर इसको मुंह ही बना के पड़े रहना था, इससे अच्छा घर पे रहो। आप मतलब खुद को रख के सोचो, अगर हम कहीं जा रहे हैं हमारे ऊपर कितना भी टेंशन है, अगर हम वहाँ गए, अगर हम मुंह बना के बैठे रहेंगे तो यही सब बोलेंगे ना फिर आई क्यों, तुमको इतना दुख था टेंशन था तो अपने घर पे रहो। तो ये मेरा पॉइंट है, आप अपना पॉइंट दे सकते हैं, मुझे बुरा नहीं लगेगा, बस गाली नहीं देने का किसी को, चाहे मैं हूँ चाहे किसी को, मेरे फेस वेस को आपको कुछ बोला। लेकिन मुझे एक चीज़ बहुत अच्छा लगता है कि अलका जी ने आ, मेरा video शेयर किया। अलका जी बहुत अच्छी, पता नहीं अलका जी को भी सब बुरा बोलते हैं, लेकिन पता है सच बोलती हूँ, मुझे अलका जी बहुत अच्छी लगती हैं। पता है जो दर्द से गुजरा रहता है ना वो सबका इज्जत करता है। अलका जी से मेरा क्या कनेक्शन है, कुछ नहीं कनेक्शन है ना, हम लोग कभी ज़्यादा बात की है। मैं एक दो video अलका जी के लिए बनाई थी जब उनका बेटा भी, कुछ मेरा अलका जी से कनेक्शन नहीं है, फिर भी अलका जी मुझे सपोर्ट करती है, वो बहुत अच्छा लगता है।
Love you Alka ji, thank you so much. बस छोटी बहन समझ के प्यार हमेशा बरसाए रहना, देते रहना, और मैं तो आपका हमेशा इज्जत करूंगी आजीवन। मैं मैं इतना जानती हूँ, मैं खुल के बोलती हूँ, अगर आप कभी गलत भी रहेंगी फिर भी मैं आपका साथ दूंगी, क्योंकि जब वो एक रिश्ता हो जाता है ना, खून का, मतलब खून का रिश्ता नहीं है मेरा, शायद आपसे दिल का रिश्ता हो चुका है। तो जैसे होता है ना, परिवार अगर गलत भी रहे तो समाज में अगर वो घर का भी है गलत है फिर भी साथ दो, ऐसा नहीं कि नहीं मैं सच के साथ हूँ। कभी कभी कुछ रिश्ते ऐसे होते हैं ना कि वो गलत रहे सही रहे उसका साथ दो, उसी को असली दोस्त बोला जाता है। तो बहुत लोग बोलेंगे झूठी कही कि झूठी नहीं, सच बोल रही हूँ। कभी अलका जी मुझे गलत भी लगेंगी फिर भी मैं उनके साथ रहूँगी। पता नहीं क्यों मुझे वो बहुत अच्छी लगती है, क्योंकि वो अपनी बहुत तकलीफ़ों से गुजरी है, इसके वजह से उनकी आंखों में मैं आंसू देखती हूँ तो मुझे बहुत बुरा लगता है। तो लव you Alka ji. Reaction है किसी और का, मैं प्यार दे रही हूँ अलका जी को। Bye, love you.